ओम ख्लीम कृष्णाय नमः नमस्कार दोस्तों आपके अपने चैनल प्योरिटी ओफ लाइफ में मैं नीलम शुकला आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ दोस्तों माग माज की कृष्ण पक्ष की एकादशी को शट्तिला एकादशी के नाम से जाना जाता है और शट्तिला एकादशी का वरत भगवान श्रीहर विष्णू को समर्पीत होता है इस दिन वरत धारन करने से और विधी विधान से भगवान श्रीहर विष्णू की और शास्त्रों की अनुसार श्रतिला एक देशी के दिन अधिक से अधिक कार्यों में अगर आप तिल का प्रयोग करते हैं तो इस से भगवान श्रियर विष्णु की क्रिपां से आपके मन की समस्त कामनाई भी पुर्ण होती है और समस्त प्रकार के काई कवाचिक मानसिक पापकर्मों से भी मुःती मिलती है सब्सक् rifles ने पूजार ने करने चाहिए और किस प्रकार से चे प्रकार से आप तिलों का प्रियोग कर सकते हैं संपुर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ और अब बात करें कि सट्तिला 21 साल 2024 में कब है 21 तिथी प्रारंब हो रही है 5 फरवरी 2024 को शाम को 5 बजकर 25 मिनट पर और समाप्त होगी 6 फरवरी को शाम को 4 बजकर 7 मिनट पर तो सुर्योदय कालिन तिथी के अनुसाल 6 फरवरी को यानिकि मंगल वार के दिन एकादशी का वरत करेंगे और बात करें पारण के शुब महुर्थ के बारे में तो 22 तिथी प्रारंब हो रही है 6 फरवरी को शाम को 4 बजकर 7 मिनट पर और समाप्त होगी 7 फरवरी को शाम को 2 बज कर 2 मिनट पर शर्टिला एकादिशी व्रत के पारण का शुब मुहुर्थ है 7 फरवरी 2024 को यानि कि बुध्वार के दिन सुबह 7 बज कर 6 मिनट से सुबह 9 बज कर 18 मिनट तक शुब मुहुर्थ में पारण करना चाहिए तो दश्मी तिथी के दिन आपको सात्विक भोजन लेना है मतलब तामसिक चीजों का त्याग करेंगे जैसे कि लसुन प्याज मांस मदिरा इन चीजों का सेवन आपको दश्मी तिथी के दिन नहीं करना है इसके अलावा मसूर की दाल, साक, टमाटर, गाजर, मूली, बैंगन ये चीजे भी आपको नहीं खाने चाहिए और हाँ दश्मी तिथी के दिन आप चावल का सेवन भी नहीं करेंगे क्योंकि आपने एकादशी का वरत धारन करना है और एकादशी का वरत करने वाले को दश्मी तिथी के दिन सुर्यास्त के बाद भोजन नहीं करना चाहिए मतलब अन और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए भूमी पर शैन करना चाहिए और ब्रह्म चर्य का पुरुण रूप से पालन करना चाहिए और एकादशी के दिन आप प्रातेहकाल जल्दी उठेंगे शनानित्यादी करने के बाद सबसे पहले भगवान सुरेदेव को जल अर्पित करेंगे उसके बाद अपने घर के मंदिर में भगवान श्रीहर विष्णु के सामने शुद्धिगी का एक दीपक प्रज्वलित कर ल और व्रत में पूजा पाठ में जाने अंजाने कोई गलती हो जाती है तो उन सभी चीजों के लिए शमाप्रार्थना कर दीजे अब आपका व्रत प्रारंभ हो जाता है इसके बाद आप विधी विधान से भगवान श्रीहर विष्णु की पूजा करेंगे जैसे कि अगर आ भी शेक कर रहे हैं या फिर जल से कर रहे हैं तो उसमें आप थोड़ा सा तिल अवश्य में राइए और इसके बाद आप भगवान श्रीहर विष्णु को पीले वस्त्र अर्पित कीजिए पीले पुस्प अर्पित कीजिए पीले फलो का भोग आप उन्हें अर्पित कर सकत कि धार्मीं को एकधि रमीग कर ती हैंं निर्जला वरत घरन करती हैं लेकिन को दीप-दान आवश्य करना चाहिए वशरां के समय आगर आप तुलसी में डीप-दान करते हैं तो इससे घर में जोया और सौलाए तो एकादेशी के दिन तुलसी में जल नहीं अर्पित करेंगे लेकिन दीपदान जरूर करेंगे एकादेशी के दिन भगवायन स्टियर विष्णु की विधिविधान से पूजा करने के बाद उनकी आरती जरूर करनी चाहिए और ओम नमो भगवते वास्व देवायनमा इस म करने से और शामके समय विधी विधान से भगवान श्रीह्र विष्णु की पूजा आराधन करनी चाहिए तो भगवान श्रीहर विष्णु के सामने एक शुद्दगी का अखंड दीपक प्रज्वलित कीजिए क्योंकि धार्मिक शास्त्रों के अनुसार एकादशी की रात्री में अगर भगवान श्रीहर विष्णु के सामने अखंड दीपक प्रज्वलित करते हैं तो ब्रत का संपुर्ण फल हमें प्राप्त होता है और अगर आपकी कोई विशेश मनो कामना है जैसे कि धन प्राप्ती की कामना हो या संतान प्राप्ती की कामना हो या फिर विवाह की कामना हो या दामपत्य जीवन को सुखमें बनाना चाहते हैं मतलब कोई भी आपकी मनो का मनोह कामनाएं भी पुर्ण होती हैं भगवान श्रीयर विष्ण की असीं क्रिपा भी पराप्थ होती हैं तो जितना भी समय आप से संबव के front भगवान श्रीयर विष्ण होने दिपक missiles करके और रात्री जागरण करना चाहिए मतलब रात्री में जाग कर भजन कीर्थन आप कर सकते हैं नाम जब कर सकते हैं या चाहे तो किसी भी स्तोत्र का किसी भी मंत्र का जब कर सकते हैं कोई भी पाठ कर सकते हैं दोस्तों शर्टिला एकादिशी पर भगवान श्रीयर विष्णु को तिल या तिल से बनी हु अवश्य ही अर्पित करना चाहिए तो पूरेश रद्धा भाव से एकादशी का व्रत करना चाहिए और द्वादशी तिति के दिन शुब मुहुट में व्रत का पारण करना चाहिए और हाँ अपना पारण करने से पहले व्रत खोलने से पहले किसी ब्रामभर को घर बुलाकर कराना चाहिए ऐसा साष्ट्रों का विधान है लेकिन अगर किसी भी कारण वश्ट आप किसी ब्रामभर को घर बुलाकर भोजन नहीं करा सकते तो ब्रामभर के निमित भोजन की कच्ची सामगरी दान के स्वरूप निकालकर और दक्षिना के कुछ पैसों के साथ आप किसी ब् आप आने वाली वीडियो में सुनेंगे इसके साथ ही प्रदोष्ट वरतम मौनियमावश्या कभ़है गुप्तन वरातरी कप प्रारंभ हो रही है यह सारी जानकारी आपको आने वाली वीडियू में मिलेगी इसके अलावा भी अगर आप कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए मिलती हूं मैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार